नमस्कार बेहों रजनीश परताप सिंग और आप देख रहे हैं यू के तेज तो आज कोई खबर नहीं है बलकि आज एक छोड़ा सा किस्सा है एक जिड़ मिनट का किस्सा है दीपक बोरा का इंटरनेशनल डेवलेप्मेंट एकोनोमिस्ट दीपक बोरा को देखकर आज बचपन की कुछ यादे ताजा हो गई यादे जुड़ी हैं दीपक बोरा के साथ डोईवाला के साथ तो आज रातरी भोजन करते समय मॉबाइल फोन पर मैंने एक कुछ स बोल रहे थे हैं पूरे हिंदुस्तान में मेरी दिष्टी में ऐसी आवाज की क्वालिटी देवदूलब हैं ऐसी गजब की आवाज दीपक बोरा एक पूर्व डिप्लोमेट यानि कि राजनाइक होने के साथ साथ आज वह दुनिया के कई देशों के एकोनोमिक वह हैं इंटरनेशनल आफेर्स में डील करते हैं तो मेरे बच्पन की शुरुवात दीपक बोरा के साथ हुआ करती थी यानि की जब एटिवी पर आते थे दीपक बोरा जब टीवी पर आया करते थे तो आप समझें कि पूरे हिंदुस्तान की सुभा की शुरुवात दीपक गोरा के शो के साथ हुआ करती थी वह इतने पॉपलर रहे हैं पूरा इंदुस्तान बहुत चाव के साथ उनके शो को देखा करता था अब बात करते हैं डोईवला की तो दक्षिंड की एक अबीनेत्री हुई है माधवी माधवी हिमालय के साधग स्वामि राम की शिष्यरा है और उसी दुरान जब माधवी यहां जोईवला के जोलिगराट पर आया करते थी उसी दुरान जो है दीपक बोरा भी आया करते थे और ऐसा एक नहीं कई बार ऐसा हुआ कि में बाबा के पास गया स्वामी राम जी के पास गया तो वहां पे स्वामी राम जी के साथ दीपक बोरा भी बैठे हुआ करते थे और कई दफा एक सामाने शिष्टाचार के वर्ष तो है उनको अभी बादन भी हुआ है अस्कार भी हुआ है तो आज जब वो क्लिपिंग देखी और अभी मुझे जानकारी भी है कि कुछ वर्षपूर भी दीपक बोरा डोईवाला के जो लिकनाट में आये थे बाबा के स्थान पर तो आज भी ऐसी गुनवत्ता पूर्ण आवाज ऐसी उर्जा ऐसा ओज जो दीपक बोरा का मैंने किसी को भी इंस्पार करने के लिए परियाप्द है रोल ऑल यहे जांनता हो जितने दर्शक हमें आप देख पा रहे हैं, मुझे सुन पा रहे हैं उसमें से बहुत सारे दर्शक ऐसे होंगे जिने वो बच्पन का भै आज से बहुत साल पहले का भै शो भी याद रहाओंगा जिसमें हिंदुस्तान की सुभा की शुरुवात दीबग बोरा के साथ हुआ करती थी बहुत जबरदस्त एक परसनल्टी प्रेजित करने वाली, इंस्पायर करने वाली मन पर फुलित हुआ तो यह किस्सा आज मैंने आपसे शेर किया मैं हो रजनीश परताब सिंग शुभ रात्री देखते रहे हैं यूके तेश